पहला वो वन में बिन परिणाम और ये अजगर मानो साक्षात यमदूत हो बेचारे निर्बल और मूख पशू इन क्रूर पश्वियों का भूजन बनते हैं और आज मैं भी कितना क्रूर हो गया हूं इस वंचर दसा में भी न जाने कैसे कैसे परिणाम हो जाते हैं कशायों की मंदता भी अनभव मे में आती है लेकिन मैं तो उस मंद कशाय में परिणाम में ही एकत्व का अनभव करता हूं सच में मात्र मंद कशाय से क्या उपलब्दी है आखिर तीवरता मंदता में जूलते जूलते ये परियाय पूर्ण हो गई अरे ये में कहां आ गया किसी स्रेष्टी का सुन्दर राजमहल माता पिता के स्नेह रस से पुष्टो होकर नजाने कभ योवन आ गया कैसी मादक था विशेयों का रस ही आनंदमाई भासित होता था राजिसी भोग भोगते हुए नजाने कितना काल व्यतीत हो गया अरे ये वज्रपात कैसा पिता स्री का देह भी योग हो गया अशरन संसार में कौन सरन भूत है पिता स्री की मृत्यू के पस्चात सारे परिग्रह का भोज मुझे समालना पड़ा और लोग मुझे सेट कहने लगे अभी के तु सेट नजाने किन संसकारों के वस जिनेंद दर्शन, पूजन, स्वाध्याय, सदाचरण ये सब गुण मेरी दिन्चरिया के अंग बन गए मैं दुर्वयसनों से बचा रहा पर मृत्यू तो आती ही है हे भगवान, प्राण निकलते समय कैसी वेधना होती है, जैसे तैसे प्राण छूटे और तिसरा वव, सौधर्म स्वार्ग में देव अरे, मैं यहां कहां आ गया, और आते ही योवनवस्था, यहां तो रतनों का प्रकास है हां, यह तो स्वर्ग है, मंद कशाय का फ्ल, यहां का तो मजा ही निराला है ना भूख प्यास, ना खासी जो काम, बस अप्सराओं के साथ गूम फिरो और मौच करो लेकिन दूसरे देवों का ठाट बाट तो मुझसे भी अधिक है यह बात निरंतर काटे जैसी चुपती है, इसलिए भोगों में भी मजा नहीं आता और फिर इंद्र की गुलामी, निरंतर अपमान की भटी में जलना और विशे रसका पान करने पर भी अत्रप्त त्रशना और अब तो यह स्वर्ग फीका लगता है यह आभूशनों की चमक छीन हो रही है या नेत्रों की जियोती छीन हो रही है समझ गया, इस परयाय का अंत निकट है आखिर अमरों को भी मरना पड़ता है हे प्रभू, मुझे भी मरना पड़ेगा हाई, अब मैं कहां जाऊंगा अरे वाह, कितना सुन्दर है यह पुस्करदीप नजाने किन परणामों से मैं यहां विद्याधर हो कर आया लोग मुझे चिंता गती कहते हैं मेरे भाई मनो गती और चपल गती मुझे कितना प्यार करते हैं हम तीनों आकास में उड़कर जब अकृत्म चैत्यालियों की वन्दना करते हैं दिव्यद्वनी सुनते हैं तब कितना मजा आता है और वो प्रिती मती सौन्दर एकी प्रितमा लेकिन कितनी घमंडी समुद्र के सिखर से माला फैंक कर मेरू की तीन प्रदिक्षणा देकर उसे बीच में जहलने वाले से विवाह करने की सर्थ रखी भाईया मनो गती और चपल गती रीज परंतु सर्थ में हार गई लेकिन मैंने उसे हराई दिया और वो मुझसे विवाह करने को तयार हो गई परंतु जिस कन्या पर भाई दीजे हों उससे मैं विवाह कैसे कर सकता था मैंने तो मना कर दिया और उसने दीख्षा ले ली हम लोगों ने भी दीख्षा ले ली चलो विबाह की जन्जट मिटी सम्यक्तु के बिना सैयमा चरण में कैसा लगता था पाच्वाबो महेंद्र स्वर्ग में देव लो फिर भोगो मनोहर विशियों का सुख ये सुन्दर देवांग नाए मनोहर भोग सामगरी दिव्य वस्तरा भूशन क्या ठाट बाठ हैं परन्तु इन में सुख है क्या लगता तो सुख ही है परन्तु तरप्ती नहीं होती ऐसा लगता है और भोगो और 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 चाहिए इस तर्षणा की ज्वाला में कैसा सुख विचार तो सब आते हैं परन्तु अभी प्राय नहीं पलटता आखिर कभी न कभी सत्त की अनभूती होगी भोगों में कब समय बीथ गया और आयू का अंत निकटा गया पता ही नहीं चला आखिर ये च्छन भंगुर देव पर याए नश्ट तो होना ही है चट्वाबव अब पराजित कुमार अहा ये नगरी कितिनी सुन्दर है है तो संसार में पर लोग इसे सिद्धपुर कहते है पस्चिम विदेह की सीतोदा नदी के तड़ पर बसा ये सिद्धपुर दीर्थंकरों की विहार भूमी होने से सिद्धपुर ही है सेठ अरद्दास को पिता के रूप में पाकर मैं धन्न हो गया लोग मुझे अपराजित कहते हैं परंतु मैं मोह से तो पराजित ही हूँ चलो नाम ही सही अपराजित होने की पेड़ना तो मिलती है अहो जैवंत वर्तो तीठंकर विमल वाहन देव धन्य है आपकी अंतर मुख मुद्रा और गंभीर वाणी आहाहा ये वाणी जड़ होकर भी चैतन का साक्षात कार कराती है मैं तो रंग राग से भिन एकत्व व्वक्त स्वरूप ग्यायक मात्र हूँ विकल्पों से भी पार निर्विकल्प अनभूती स्वरूप भगवान आत्मा धन्य हो देव मेरे जीवन धन तुमको पा मेरी पहली अनभूती जगी नई द्रश्टी प्रगट होई सारी स्रश्टी बदल गई वाह चैतन रस का स्वाद शाश्वत सुख का प्याला अजम निराला देभी पर भासित होने लगी विशियों का रस नीरस भासित होने लगा हे प्रभो जनम जनम तक न भूलूँगा यह उपकार तुम्हारा सम्यक्तों के साथ साथ व्रती स्रावक का जीवन कितना शान्त कितना मधुर पितासरी भी निर्गरिन्त हो गए हाँ उन्हें केवल ग्यान भी हो गया मैं दर्सन करने पहुँच भी न सका और वे निर्वान गमन कर गए पित्र वियोग का दुख मुझे विचलिक कर रहा है अरे ये दो मुनिराज कौन चले आ रहे हैं इनका दर्सन मात्र रोमान्चक है अरे हाँ ये तो मेरे मन का भाव समझ गए स्वयम ही कह रहे हैं कि ये मनो गती और चपल गती विद्याधर के जीव हैं और प्रीती मती होगी कहीं अपने कुक्या जब चित्य में ही नहीं है तो याद क्यों करना ये मुनिराज मुझे भी निर्गरंथ होने की प्रेड़ना दे रहे हैं धन्य है इनकी निर्मोही करुणा आहा हा इस निर्गरंथ दसा में भी कितना आनंद है चैतन का समद्र परणती में उछल पड़ता है परिग्रह कातो सारा बोजी ही उतर गया अहा मैं सचमुच अपराजित हो गया लेकिन संजुलन कशाय को पराजित न कर सका लगता है कुछ भाव और सेश हैं लेकिन अब मुक्ती अत्यन्त निकट है सात्वाव अच्चुत स्वर्ग में इंद्र लो फिर भोगो 22 सागरूपम तक विशियों की आकुलता कहां वह अतिंद्री आनंद मैं निर्गरिंथ दशा और कहां यह असैयम की ज्वाला सैयम से चुत होकर अच्चुत स्वर्ग में इंद्रपद मिला है संजलन कसाय का यह दंड कितना कठोर स्वर्ग के भोग तो निराले हैं पर अब इन में मजा नहीं आता भोगों की आकुलता और चैतन का स्वाद इस दुविधा में बाईस सागर पूरे हो गए और अच्चुत स्वर्ग से भी च्चुत होना पड़ा आठवा भोग हस्तिनापूर के राजा सुरुप प्रतिष्ट अहो यह हस्तिनापूर नगरी मानो स्वर्ग को भी लज्जित कर रही है पिता स्री राजा स्री चंद ने मेरा नाम सुप प्रतिष्ट रखा अब तो चैतन में प्रतिष्ट होना है कितनी सुहावनी चांधनी रात्री है निर्मल आकास में चमकते धमकते सितारे चैतन चंद्रका का प्रतिक ये निर्मल चांधनी अरे अरे ये प्रिकास रेखा कैसी ये तो उल्का पात लगता है आहां ये तारा खिर गया इस जगत में तो सब को छणक है ये जीवन भी खिर जाएगा कब तक भूगों की ज्वाला में जलूँगा चैतन की निराकुल सान्ती के अखंड वेदन में ये राजपाट का राग बाधक लगता है अब तो ये द्रण निश्चे है कि शीग्र ही समस्त परिग्रह का त्याग करके चैतन की अखंड साधना करना है वाह अतिंद्री आनंद मई निर्गरंत दशा भी अलोकिक है प्रचुर स्वा समवेधन ऐसा लगता है कि उप्योग स्वरूप में से बाहर ही न निकले जरा से रागांस की जलन भी सहन नहीं होती ये भी कर्म बंद का ही कारण है चाहे तिथंकर प्रकृती भी क्यों न हो वो भी तो कर्म ही है धर्म तो नहीं आखिर साधना की अपुर्णता का दंड एक बार फिर मिला जयन्त विमान में मंद कशाय में ही तेती सागर तक रहना पड़ेगा असंख अरब वर्सों तक का एक सागर इतनी बड़ी असहियम दसा वैसे इतना जरूर है कि यहां तत्व चर्चा की सिवाए दूसरा कोई काम नहीं है दस्वाबव वर्तमानबव और वे तेती सागर भी पूरे हो गए 84 के चक्र में भिर्मन करते हुए अनन्त काल बीथ गया कितने बार स्वर्ग गया अनेक बार निर्गरंत दशा का अतिंद्री आनन्द भोगा और स्वर्ग में जाकर फिर असयमी हुआ ये मनस्भव पाकर फिर विश्यों में मोहित होकर विवाबंधन में बंधने के लिए तैयार हो गया दिकार है मुझे कहां गई मुक्ती की छट पटाहट अभी कुछ नहीं बिगड़ा इस बंधन से मुख मोड लेना चाहिए मैं तो सयम अंगी कार करूँगा राजन हां उसे थोड़ा दुख तो होगा ही पर दुख का कारण तो मोह है मैं मोह में क्यों फसूँ ये जगत अनित है अशरण है संसार दुख में है मैं अनन्त गुणों का अखंड एक पिंड पर से भिन चैतन मूरती हूँ सरीर तो जड असुचिता का पिंड है रागादी भाव दुख स्वरूप ही है वीतरागी निर्मल पर्णती ही सुखरूप है शुद्धी की व्रद्धी ही कर्म निर्जरा का कारण है ये सट द्रव्यात्मक लोक अनादी निधन है पुण्योदे से सब कुछ पाना सुलब है परंतु बोधी समादी दुरलब है ग्यान सभाव ही मेरा धर्म है अब तो बस ग्यान ग्यान में ही लीन होता है मैं तो चला चैतन समुद्र में समाने बस अब विकल्प से भी बस हो मैं तो निर्विकल्प समाधी में लीन होता हूँ निर्विकल्प समाधी में लीन होता हूँ